नमस्कार दोस्तो इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि क्योग्रिस कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है। एक मल्टी विटामिन हेल्थ सप्लिमेंट है। विटामिन्स हमारे शरीर की ग्रोथ और शरीर के ओवरॉल स्वास्थ को अच्छा बनाए रखने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। अब हम डिसकस करेंगे कि क्योग्रिस कैपसूल के अंदर कौन कौन से विटामिन्स कितनी मात्रा में मौजूद होते हैं। और उनके क्या हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। क्योग्रिस कैपसूल के अंदर ओमेगा-3 300 mg मौजूद होता है। ओमेगा-3 शरीर में ट्राइगलिस्राइट्स और ब्लड प्रेशर के लेवल को कम करने में मदद करता है। और शरीर के जोडो, ब्रेन, दिल, स्वचा और आखों को स्वस्थ बनाये रखने में मदद करता है। ओमेगा-3 उम्र बढ़ने के दौरान आखों को कमजोर होने से रोकता है। इसके अलावा ब्रेन के विकास और याददाश्त को अच्छा बनाये रखने के लिए भी ओमेगा-3 बहुत ही जरूरी होता है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं में बच्चे के ब्रेन और आखों की ग्रोध के लिए भी ओमेगा-3 जरूरी होता है। ओमेगा-3 शरीर के जोडों में दर्द वसूजन को कम करता है। और शरीर के जोडों को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। इसके अलावा ओमेगा-3 शरीर के इम्यून सिस्टम को स्वस्थ बनाए रखता है। और कैंसर होने से बचाव करता है। ओमेगा-3 त्वचा को स्वस्थ, जवान वचमकदार बनाए रखता है। और समय से पहले बुढ़ा होने से बचाव करता है। इसके अलावा ओमेगा-3 त्वचा का धुप की वज़ा से डैमेज होने से भी बचाव करता है। और त्वचा पर एकने यानी मुहासो की समस्या को भी ठीक करने में मदद करता है। क्योग्रिस कैपसूल के अंदर यूबिडे के रिनोन 150 mg मौजूद होता है। यूबिडे के रिनोन को को एंजाइम Q10 के नाम से भी जाना जाता है। यूबिडे के रिनोन शरीर में ब्लड़ वेसल्स को चौड़ा करके शरीर में ब्लड़ के सर्कुलेशन को बढ़ावा देता इसके अलावा यूबिडे के रनोन शरीर में ब्लड प्रेशर को कम करता है और दिल के स्वास्थे को बहतर बनाता है। इसके अलावा यूबिडे के रनोन चेहरे पर जुर्यों को होने से रोकता है और तवचा का धूप की वज़ा से भी डैमेज होने से बचाव करता है। यूबिडे केरेनोन माईग्रेन होने से बचाव करता है और इंसुलिन की समवेदन शीलता में सुधार करके बलड शुगर को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा यूबिडे केरेनोन पुरुषों में स्पर्म की क्वालिटी और महिलाओं में अंडे की क्वालिटी को बहतर बनाता है। क्यूओग्रेस कैपसूल के अंदर विटामिन E 100MG मौजूद होता है। विटामिन E तवचा में रूखेपन की समस्या को दूर करता है और तवचा की प्राकर्तिक नमी को बनाए रखता है। इसके अलावा विटामिन E जुर्यों को कम करने और जुर्यों को रोकने में भी बहुत ही प्रभावकारी होता है। विटामिन ई का प्रतिदिन परियाप मात्रा में सेवन करने से बढ़ती उम्र के लक्षण कम नजर आते हैं और तवचा स्वस्थव चमकदार बनी रहती है। इसके अलावा विटामिन ई आखों दिल और ब्रेन को स्वस्थ रखने के लिए भी बहुत ही जरूरी होता है। जिन व्यक्तियों के बाल सूखे और बेजान नजर आते हैं। उन व्यक्तियों के लिए विटामिन ई बहुत ही फाइदे मन साबित हो सकता है। क्योंकि विटामिन ई बालों को स्वस्थव चमकदार बनाता है और बालों की सूखेपन की समस्या को भी दूर करता है। इसके अलावा विटामिन E शरीर में कैंसर होने के रिस्क को भी कम करता है दोस्तों अगर आपको विडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया विडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि क्योग्रेस कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है और किन व्यक्तियों को डॉक्टर क्योग्रेस कैपसूल को लेने की सला दे सकते है क्योग्रेस कैपसूल का उप्योग शरीर के ओवरॉल स्वास्थि को अच्छा बनाए रखने के लिए, आखों की कमजोरी को दूर करने के लिए, दिल के स्वास्थि को भेतर बनाने के लिए, नियूरोपैथिक दर्द यानी नसों का दर्द होने पर, डाइबिटिक की कमी को पूरा करने के लिए, शरीर में एनरजी वा स्टैमिना को बढ़ाने के लिए, शरीर में थकान वा कमजोरी की समस्या होने पर और शरीर की इम्म्यूनिटी को बढ़ाने के लिए डॉक्टर क्योग्रेस कैपसूल को लेने की सला दे सकते हैं, ज्यादा एकसरसाइस कर जिम जाने वाले व्यक्ति भी विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करने के लिए Q-O-Gres Capsule को ले सकते हैं, जो व्यक्ति बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं. ऐसे व्यक्तियों में नुट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती हैं. इसलिए बाहर का खाना खाने वाले व्यक् इसके अलावा ज्यादा उम्र के व्यक्तियों को भी नुट्रिशन की आवशक्ता अधिक होती है। इसलिए ऐसे व्यक्तियों में नुट्रिशन की कमी को पूरा करने के लिए भी डॉक्तर क्योग्रेस कैप्सूल को लेने की सला दे सकते हैं। कोई बीमारी की रिकवरी प्रोसेस को तेज करने के लिए और ज्यादा लंबे समय तक बीमार रहने की वज़ा से यदि आपके शरीर में कमजोरी आ गई है। तो ऐसी कंडीशन में शरीर की कमजोरी को दूर करने के लिए भी डॉक्तर क्योग्रेस कैप्सूल को लेने की सला दे सकते हैं। अलावा जो व्यक्ति शराब का सेवन ज्यादा करते हैं। ऐसे व्यक्तियों में भी नुट्रिशन की कमी बहुत जल्दी होती है। इसलिए शराब का ज्यादा सेवन करने वाले व्यक्तियों को भी डॉक्तर क्योग्रेस कैप्सूल को लेने की सला दे सकते हैं। क्योग्रेस कैपसूल शरीर में कमजोरी की समस्या को दूर करता है और शरीर में एनरजी के लेवल को बढ़ाता है। अब हम डिसकस करेंगे की क्योग्रेस कैपसूल को कैसे लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डूक्तर क्योग्रेस कैपसूल को दिन में केवल एक ही बार और खाना खाने के बाद लेने की सलाह देते हैं। क्योग्रेस कैपसूल को सुभा या दोपहर के समय खाना खाने के बाद लेना ज्यादा अच्छा होता है। क्योग्रेस कैपसूल को आप हलके गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। ज्यादा ठंडे पानी के साथ क्योग्रेस कैपसूल को न ले। क्योंकि ज्यादा ठंडे पानी के साथ क्योग्रेस कैपसूल को लेने से पेट के अंदर दवा का अवशोशन कम हो जाएगा। जिसकी वजह से क्योग्रेस कैपसूल की प्रभावशीलता भी कम हो सकती है। क्योग्रिस कैपसूल की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको क्योग्रिस कैपसूल को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. क्योग्रिस कैपसूल को कितने दिन तक लेना चाहिए या कोई फिक्स नहीं होता है, क्योंकि क्योग्रिस कैपसूल एक हेल्थ सप्लिमेंट है. अगर आपकी डाइट में नुट्रिशन की कमी है, तो आप क्योग्रिस कैपसूल को तब तक ले सकते हैं. जब तक आपकी डाइट से नुट्रिशन की कमी पूरी न हो जाएं. आप अपने शरीर में नुट्रिशन की कमी को कच्चे फलों, सबजियों, सलाद, दूद, दही, जो बादाम वा अन्य ड्राइ फ्रूट्स का सेवन परियाप्त मात्रा में करके भी कर सकते हैं. यदि आपके डॉक्टर ने क्योग्रिस कैपसूल को लेने की सलाह दी है, तो आपको क्योग्रिस कैपसूल को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए. साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे क्योग्रिस कैपसूल एक बहुत ही सुरक्षित दवा है और जयादातर व्यक्तियों में क्योग्रिस कैपसूल की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में क्योग्रिस कैपसूल की वज़ा से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे उल्ती आने का मन होना, मुख का स्वाद घराब होना, पेट-दर्द होना, दस्थ होना या कबस होना आधी side effects去ogrys capsule की वजह से हो सकते हैं. Duskyogrys capsule की वजह से ये side effects सभी व्यक्तियों में नहीं होते हैं, केवल कुछ percent व्यक्तियों में इन side effects को notice किया गया है. Q-Gress Capsule को Recommended Doge से ज्यादा डोज में लेने पर Q-Gress Capsule की वज़ा से Side Effects होने का जोखिम अधिक हो जाता है इसलिए आपको Q-Gress Capsule को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि क्योग्रिस कैपसूल को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। मल्ती विटामिन कैपसूल या टैबलेट प्राकृतिक खाद्य पदार्थों जैसे कच्चे फलों या सबजियों से मिलने वाले विटामिन्स और मिनरल्स की बराबरी नहीं कर सकते हैं। मल्ती विटामिन कैपसूल या टैबलेट को तभी लेना चाहिए। जब बहुत ही जरूरी हो या डॉक्टर ने मल्टी विटामिन कैपसूल या टैबलेट को लेने की सलाह दी हो क्योग्रेस कैपसूल का डॉक्टर की सलाह के बिना लंबे समय तक सेवन स्वास्थे पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी नुट्रिशन की आवश्चक्ता अधिक होती है लेकिन प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को क्योग्रेस कैपसूल को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए कुछ व्यक्ती पूछते हैं कि क्या Q-GRIS Capsule वजन को बढ़ाता है या नहीं. Q-GRIS Capsule एक मल्टी विटामिन कैपसूल है जो आपके स्वास्थे को बहतर बनाने में मदद करता है. विटामिन्स न तो वजन को बढ़ाते हैं और नहीं वजन को घटाते हैं इसलिए क्योग्रिस कैपसूल आपके शरीर के वजन को नहीं बढ़ाता है विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्योगरिस कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं